किस भावनाओं से आप प्रार्थना करते हैं, आप कैसे परमेश्वर को देखते हैं, परमेश्वर आपके लिए कितना कीमती है, वो आपकी प्रार्थनाएं बताती हैं। अगर आप सिर्फ अपने शरीर के लिए ही मांग रहे हैं तो आपका भरोसा परमेश्वर पर नहीं है। हालेलुया। लेकिन जब आप कहते हैं कि परमेश्वर मुझे आपको जानना है, आप मेरे स्वर्गीय पिता हैं, आपने मुझको जन्म दिया, ये संसार किसने दिखाया आपको? परमेश्वर ने। आपके मां-बाप के जरिए इस संसार में कौन लेकर आया आपको? परमेश्वर। आज आपको जो सांसें दे रहा है, जो जीवन दे रहा है, वो कौन दे रहा है? परमेश्वर। उसकी कीमत आपके अंदर क्या है? आप उसको किस नजर से देखते हैं? Praise the Lord. Bible हमें बताती है जिस दिन हम उसके सामने समर्पित होकर कहते हैं कि पिता मैं कुछ भी नहीं हूं, ना मुझे राह पता है, ना मुझे कोई मंजिल पता है, मुझे सिर्फ एक ही नाम पिता है पता है, और वो तो मेरा पिता है, वो यीशु है। जब आप उसके सामने समर्पित होकर उससे मांगते हैं, मैं सच कह रहा हूं, वो आपको आपसे ज्यादा प्यार करता है। अगर आपके अंदर कोई कला है तो किसने भरी है? आमीन। अगर आप अपने पड़ोसी से अलग हैं तो किसने अलग किया है? आमीन। हेलो, आपको जो जीवन दिया है वो किसने दिया है? तो उस परमेश्वर को हम कभी ना भूलें, उस पिता को, इस यीशु को जिसने ब्रह्मांड की रचना की, जिस आकाश के नीचे हम चलते हैं और जिस धरती के ऊपर हम चलते हैं, वो उसने रची है, जिसको हम पूछते हैं। विश्वास करिए, प्रभु आपसे बहुत प्यार करता है। आज मैं कुछ आपको बहुत इंटरेस्टिंग चीज बताने वाला हूं। हालेलुया। यहां पर Bible जानने वाले बहुत हैं, लेकिन परमेश्वर ने मेरे मन में कुछ डाला है, मैं आपको बताऊंगा आज। हालेलुया। आपको पता है शैतान जो है वो डायरेक्टली आदम से मिलना चाहता था। शैतान आदम को फल खिलाना चाहता था, लेकिन नहीं खिला सकता था। आदम को फल नहीं खिला सकता था। क्यों? क्योंकि उसके पास अधिकार था। उसके पास क्या था? अधिकार।
उत्पत्ति एक का छब्बीस में Bible कहती है कि उसने कहा है कि आओ हम इन्हें अपनी समानता अपने स्वरूप में रचें, और पूरी धरती की प्रभुता उसने आदम को दी। पूरी धरती की प्रभुता। Praise the Lord. पूरे धरती को आदम के बस में कर दिया उसने। हालेलुया। और ये शैतान जानता था धरती पर किसका अधिकार था? आदम का। हालेलुया। शैतान जानता था कि अगर मैंने आदम को फल खिलाने की कोशिश की और आदम ने मेरे षड्यंत्र को समझ लिया और मुझे निकाल दिया तो मैं धरती पर फिर कभी नहीं आ पाऊंगा। कहां रहता है शैतान? तीसरे आकाश में। आज भी कहां रहता है वो? तीसरे आकाश में, धरती पर नहीं। तीसरे आकाश में रहकर मनुष्य के द्वारा वो धरती पर शासन कर रहा है। आ, जो नहीं जानते प्रभु को, मनुष्यों के द्वारा वो धरती पर शासन कर रहा है। इसलिए ही नोस कि अगर मैं पकड़ा गया मेरे षड्यंत्र को, क्योंकि वाचा किससे परमेश्वर ने बांधी थी? आदम से। हेलो, इसलिए उसने हव्वा को चुना। अब वो हव्वा के पास आया, क्या तुझे सब फल खाने के लिए मना किया है? हव्वा ने कहा नहीं, मुझे सब फल खाने के लिए मना नहीं किया, लेकिन वो जो अदन की वाटिका का बीचों बीच फल है, वो जो बुरे और भले के ज्ञान का वृक्ष का फल है, उसे खाने के लिए मना किया है, और अगर मैं उसे खाऊंगी तो मैं मर जाऊंगी। शैतान ने कहा नहीं, तू नहीं मरेगी। हालेलुया। क्योंकि परमेश्वर जानता है तू जीवित हो जाएगी। शैतान शरीर के जीवन की बात कर रहा था और परमेश्वर ने आत्मा के जीवन की बात की। हालेलुया। शैतान हमेशा आपको झूठ बोलता है। शैतान सबसे बड़ा झूठा है। Praise the Lord. इसलिए आदम ने आसानी से हव्वा, क्योंकि अज्ञानता की, उसके पास ज्ञान नहीं था, वो वाचा में नहीं थी, उसको वर्गला लिया। और Bible अब कहती है, अगर हम उस Bible को पढ़ेंगे, छठा और सातवां, उत्पत्ति तीन और छह और सात अगर हम पढ़ेंगे कि देखेंगे कि आदम, ये हाँ, शैतान ने आदम, शैतान ने हव्वा को वर्गलाया और हव्वा ने जब देखा कि ये फल देखने में अच्छा है, बुद्धि के लिए अच्छा है, जानने के लिए अच्छा है, तो उसने फल तोड़ा और खुद खाया और उसके बाद अपने पति को दिया। किसको दिया? अपने पति को दिया, आदम को। फिर आदम ने खाया और जैसे ही आदम ने खाया, वचन कहता है कि जैसे ही आदम ने खाया उनकी आंखें खुल गईं और उन्होंने देखा कि हम तो नंगे हैं। उनकी बुद्धि खुल गई। हव्वा के खाने से क्यों नहीं हुआ?
हवा ने खाया ना, तो उनकी आंखें क्यों नहीं खुली? क्योंकि वो वाचा में नहीं थी। आज मैं जो आपको समझाने वाला हूं, अगर आपने समझ लिया तो आपका जीवन बदल जाएगा। आज जो परमेश्वर ने मेरे मन में डाला है, अगर आप उसको समझ गए तो आप अपने जीवन को बहुत सचेत होकर जिएंगे। Hallelujah, praise the Lord. तो उसने क्या दिया? हव्वा को दिया, और हव्वा ने खाया, और हव्वा ने खाया कि अच्छा है, उसने अपने पति आदम को दिया, और आदम ने जैसे ही खाया उसने देखा कि हम नंगे हैं, और जैसे ही आए उसके अंदर डर की आत्मा आ गई। अगर हम ये पढ़ेंगे छठा सातवां, जल्दी से पढ़िए, कोई पढ़ेगा जल्दी से?
अतः जब स्त्री ने देखा कि वो वृक्ष का फल खाने के लिए अच्छा और देखने में मनभाऊ और बुद्धि देने के लिए चाहने योग्य भी है, तब उसने उसे उसमें से तोड़कर खाया और अपने पति को भी दिया और उसने भी खाया।
हाँ। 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 हाँ।
तब उन दोनों की आंखें खुल गई और उनको मालूम हुआ कि वे नंगे हैं, इसीलिए उन्होंने अंजीर के पत्ते जोड़ जोड़ कर लंगोट बना लिए।
हाँ। हाँ। न-, नमा
तब यहोवा परमेश्वर ने पुकार कर आदम से पूछा, तू कहाँ है?
किससे पूछा?
आदम से।
हेलो, हवा से नहीं पूछा, आदम से पूछा, क्योंकि आदम से ही उसकी वाचा थी। आदम से पूछा, जवाबदेही किस किसकी थी? आदम की। आंखें किसकी खुली? आदम की। हेलो, हालेलुया। आदम से पूछा कि आदम तू कहां पर है? आगे जल्दी बढ़िए बेटा।
उसने कहा, मैं तेरा शब्द भारी सुनकर डर गया, क्योंकि मैं नंगा था,
हाँ।
इसीलिए छिप गया। उसने कहा, किसने तुझे बताया कि तू नंगा है?
हाँ।
जिस वृक्ष का फल खाने को मैंने तुझे मना किया था, क्या तूने उसका फल खाया है?
हाँ, हालेलुया, प्रेज़ द लॉर्ड। किसको मना किया था परमेश्वर ने? शैतान जानता था। आपको चुना है परमेश्वर ने, आपके संग वाचा बांधी। कितने लोग, लोगों के संग परमेश्वर ने वाचा बांधी है, कितने विश्वास करते हैं? हालेलुया। आपके संग परमेश्वर ने वाचा बांधी है। Praise the Lord. हो सकता है आपका पति वाचा में ना हो, हो सकता है आपके बच्चे वाचा में ना हो, हो सकता है आपका पड़ोसी वाचा में ना हो, हो सकता है आपके दोस्त वाचा में ना हो, हो सकता है आपके दोस्त बचपन से आपके साथ खेल रहे हैं, कूद रहे हैं, आप एक दूसरे को देख रहे हैं, 20 साल से एक साथ हैं। हालेलुया। और आप कहते हैं कि भाई मेरा, मेरा दोस्त है, अरे मैं बचपन से 20 साल से इसके साथ हूं, 20 साल से इसको पता है मेरा, मुझे इसका पता है, सब कुछ पता है, और ये तो बहुत अच्छा लड़का है, हमने तो भाई बहुत अच्छा लड़का है, लेकिन वाचा में नहीं है वो।
हेलो, वो किसमें नहीं है? वाचा में नहीं है, अधिकार में नहीं है, उसके पास अधिकार नहीं है। जब आप यीशु मसीह को अपना प्रभु मानते हैं तो आप अधिकार में आ जाते हैं। जब आप यीशु मसीह को अपना प्रभु मानते हैं तो आप नई सृष्टि में आते हैं, उसकी समानता, उसके स्वरूप में आप रह जाते, बन जाते हैं। जैसे ही आप उसकी समानता, उसके स्वरूप में आते हैं, वो अधिकार जो आदम का था वो आपके पास आ जाता है। हेलो, जिस दिन वो अधिकार आपके पास आ जाता है, संसार आपके, आपके पास आने से घबराता है। शैतान, शैतान आपके पास आने से घबराता है। आप समझिए जो मैं आपसे कह रहा हूं, मैं आपको क्या बताना चाहता हूं। जिस दिन, जिस दिन आप उसकी समानता, उसके स्वरूप में आ जाते हैं, आप नई सृष्टि बन जाते हैं। और जब आप नई सृष्टि बन जाते हैं तो शैतान आपसे घबराता है, शैतान आपसे घबराता है। और तब शैतान सोचता है किसको पकड़े, आपके दोस्त के द्वारा, आपके जैसे हव्वा के द्वारा वो श-, वो आदम के पास आया, फिर वो आपके दोस्त को देखता है, फिर वो आपकी पत्नी को देखता है, फिर वो आपके भाई को देखता है, वो आपकी बहन को देखता है कि कौन कमजोर है और किसके द्वारा वो आप तक पहुंच सकता है, किसके द्वारा वो आपके अधिकारों को छीन सकता है। हेलो, ये बहुत इंपॉर्टेंट आज का विषय है। अगर इस विषय को आपने ध्यान से समझ लिया, आपको 24 घंटे सचेत होकर जीना है, क्योंकि आपके पास परमेश्वर का दिया हुआ वरदान है, वो अधिकार है। आप भावनाओं में नहीं बह सकते। आपका पिता अगर वचन में नहीं है, अगर आपका पिता अधिकार में नहीं है, वाचा में नहीं है, ठीक है, वो आपका पिता है, आप उसकी सेवा करिए, लेकिन अलर्ट रहिए कि शैतान उसके द्वारा आपको ना खत्म कर दे, आपकी धार्मिकता ना छिन जाए, आपकी पवित्रता ना छिन जाए। सेवा करिए, जरूर सेवा करिए, अपने पिता की जरूर सेवा करिए, लेकिन आपको ये सचेत रहना है कि मेरा जो अधिकार है, मेरी धार्मिकता मुझमें बनी रहे। शैतान का मकसद यह है कि वो आपकी धार्मिकता को छीने, वो आपकी धार्मिकता को खत्म करना चाहता है, वो आपको अपवित्र करना चाहता है ताकि उस परमेश्वर की समानता, परमेश्वर का स्वरूप आप में से निकल जाए। Hello, praise the Lord.
इसलिए शैतान ने हव्वा को चुना, क्योंकि हव्वा कमजोर थी। आदम ने हव्वा को सुसमाचार सुनाया था कि इस पेड़ का फल नहीं खाना है, अगर तू खाएगी तो मर जाएगी। आमीन। तुझे छूना भी नहीं है इस पेड़ का फल। हालेलुया। लेकिन हव्वा क्योंकि कमजोर थी, वो उसके बहकावे में आ गई। Praise the Lord, hallelujah. Romeo आठ का उनतीस क्या कहता है? देखिए परमेश्वर क्या चाहता है, परमेश्वर की इच्छा क्या है। जब वो आपको चुनता है परमेश्वर, जब वो आपको अपना बनाता है परमेश्वर, तो क्या चाहता है? रोमियो आठ का उनतीस,
क्योंकि जिन्हें उसने पहले से जान लिया है उन्हें पहले से ठहराया भी है।
हाँ,
क्योंकि जिन्हें उसने पहले से जान लिया है,
क्योंकि जिन्हें उसने पहले से जान लिया है
उन्हें पहले से ठहराया भी है
उन्हें पहले से ठहराया भी
कि उसके पुत्र के स्वरूप में हो।
कि उसके पुत्र के स्वरूप में हो जाएं। क्या है परमेश्वर की इच्छा? कि आप उसके पुत्र के स्वरूप में हो जाएं। हमें धरती पर रहते हुए उसके पुत्र के स्वरूप में होना है। Praise the Lord. जैसे ही आप उसके पुत्र के स्वरूप में होंगे, परमेश्वर की समानता, परमेश्वर का स्वरूप आप में आ जाएगा। परमेश्वर की समानता, परमेश्वर का स्वरूप आप में आ जाएगा और आप इस पूरी धरती पर आपकी प्रभुता होगी। जो सामर्थ परमेश्वर ने यीशु को दिया था वो आपके पास आ जाएगा। आप नहीं जानते कि परमेश्वर ने किस तरीके से आपको चुना है, परमेश्वर क्या चाहता है। Hallelujah, praise the Lord. इसका तीसरा पढ़िए, तीसवा।
फिर जिन्हें उसने पहले से ठहराया उन्हें बुलाया भी, और जिन्हें बुलाया उन्हें धर्मी भी ठहराया है, और जिन्हें धर्मी ठहराया उन्हें महिमा भी दी है।
हाँ। हाँ, आमीन।
आमीन।
परमेश्वर आपको अधिकार क्यों दे रहा है? आपकी महिमा के लिए। हेलो, परमेश्वर आपको अपनी समानता अपने स्वरूप में क्यों ढाल रहा है? ताकि आपकी महिमा हो। आप बेकारी का जीवन जीने के लिए परमेश्वर ने आपको नहीं चुना है। आप जिंदगी भर निराश रहें, आप जिंदगी भर उदास रहें, आप सोचे कि नहीं मैं इसके काबिल नहीं हूं, नहीं मेरा कोई नहीं है, मुझे लोगों ने छोड़ दिया है, मेरे बाप ने मुझे छोड़ दिया, मेरी मां ने मुझे छोड़ दिया, मेरे दोस्तों ने मुझे छोड़ दिया, मेरा कोई नहीं है। है परमेश्वर आपका है, प्रभु यीशु आपका है, उसने आपके लिए बलिदान दिया है। प्रभु यीशु मसीह, वो यीशु मसीह जो आदमी और औरत के संबंध से पैदा नहीं हुआ, जो मर के जिंदा हुआ ताकि आपको अनंत काल का जीवन दे। हालेलुया।
मैं अपनी गवाही आपको पहले कई बार बता चुका हूं, लेकिन हमारी कुछ बहनें हैं उनके लिए बता रहा हूं। मैं बॉलीवुड से हूं, जिस बॉलीवुड में जाने के लिए लोग तरसते हैं। बॉलीवुड में आने से पहले मैं टीवी अनाउंसर था, दूरदर्शन पर 83 से 89 में 5 साल अनाउंसर था, और I was the only male announcer in all over India. News पढ़ता था मैं। Praise the Lord. 90 में बॉम्बे आया, और बॉम्बे में आने के बाद मैंने 12 फिल्में एज ए हीरो की, 12 फिल्में Youtube पे आप देख सकते हैं, कई कई मेरी फिल्में हैं। उसके बाद मैंने कई सीरियल डायरेक्ट की, सोनी स्टार जी पे कई सीरियल डायरेक्ट की। और 2004 में जब मैं प्रभु में आया, उसके बाद मैंने गॉस्पेल टेलीफिल्म्स बनाई, जॉनी लीवर और प्रेम चोपड़ा को लेकर। हालेलुया। लेकिन जब मुझे प्रभु मिला, I left everything. Praise the Lord. और जब तक प्रभु नहीं था मेरे पास, मैं हताश था। मेरी पत्नी जो कि कोरियोग्राफर है, डांस डायरेक्टर, 500 फिल्में वो कर चुकी है मेरी पत्नी, 500 फिल्में। जुम्मा चुम्मा दे दे अमिताभ बच्चन का उसने कंपोज किया है, she is composite. हमने इंडस्ट्री देखी है, हम रोते थे, कौन है हमारा। लेकिन जिस दिन यीशु मसीह मिला मुझे, मैं आपको सच कह रहा हूं, मेरा जीवन बदल गया। जिस दिन यीशु मसीह मिला, मिला मुझे, मुझे समझ में आया कि वही है, वही है स्वर्गीय पिता। वो यूं ही नहीं बोलता कि मैं तेरा पिता हूं, वो यूं ही नहीं बोलता कि मैं तेरा प्रभु हूं। जब हम व्याकुल होते हैं और जब हम उसे पुकारते हैं, हम महसूस करेंगे कि वो आएगा और हमें गले लगाएगा। या जितने बैठे हुए हैं, विश्वास करिए, मैं विश्वास करता हूं जितने बैठे हुए हैं सबने उसकी उपस्थिति को महसूस किया है। क्या करना होगा आपको? आपको सिर्फ समर्पित करना होगा। वो आपसे कुछ नहीं मांग रहा है, ना आपकी दौलत मांग रहा है, ना आपका जिंदगी मांग रहा है, नहीं। वो क्या चाहता है? मन से मुझे पुकारो, दिल से मुझे पुकार, विश्वास कर मेरी बच्ची, विश्वास कर। जिस दिन तू विश्वास करेगी तो देखेगी कि मैं बाहें फैलाकर तेरे सामने खड़ा हूं। हालेलुया। क्या चाहता था परमेश्वर? उसने क्यों चुना है आपको? रोमियो आठ का उनतीस, कि वो आप उसकी समानता अपने स्वरूप में हो जाए। हालेलुया। उसकी समानता, यीशु की समानता में आप आ जाए। और वो क्या चाहता है? कुछ नहीं चाहता है।
देखिए, Bible में दो विश्राम की बात की गई है। Bible में दो विश्राम के बारे में बात की गई है। हालेलुया। हम मत्ती ग्यारह अट्ठाईस से तीस तक के बीच में पढ़ेंगे। दो विश्राम के बारे में बात की गई और दोनों विश्राम हम लोगों के लिए हैं। एक विश्राम परमेश्वर ने हमको दिया है और एक विश्राम परमेश्वर से हमको लेना है। ध्यान से इस वचन को समझने की कोशिश करिए, परमेश्वर आपका जीवन बदल देगा। हालेलुया।
हालेलुया।
परमेश्वर आपका जीवन बदलने वाला है। हालेलुया। मत्ती ग्यारह का अट्ठाईस, देखिए इसमें पहले विश्राम की बात की गई।
हे
देखिए,
हे सब परिश्रम करने वालों और बोझ से दबे हुए लोगों, मेरे पास आओ, मैं तुम्हें विश्राम दूंगा।
हाँ। हाँ, हे सब परिश्रम करने वालों, बोझ से दबे लोगों, मेरे पास आओ, मैं तुम्हें विश्राम दूंगा। पहला विश्राम परमेश्वर अपने आप देता है। क्या विश्राम है? आप यीशु मसीह में आ गए, यीशु मसीह ने पापों श्रापों से आपको मुक्त कर दिया। आपको पता परमेश्वर ने और क्या दिया है आपको? हालेलुया। इब्रानियों आठ का बारह पढ़िए। इब्रानियों आठ का बारह।
क्योंकि मैं उनके अधर्म के विषय में दयावंत हूँ होऊंगा और उनके पापों को फिर स्मरण न करूंगा।
हाँ हाँ हाँ, हालेलुया। आपके बारे में बात हो रही है, क्योंकि मैं आपके, वो कहता है, Bible कहती है, वचन कहता है, इब्रानियों का लेखा, क्योंकि मैं परमेश्वर कहता है कि उसके अधर्म के बारे में जानता हूं। पूरा पढ़िए दोबारा से।
क्योंकि मैं उनके अधर्म के विषय में दयावंत होऊंगा और उनके पापों को फिर स्मरण न करूंगा।
हाँ, उसके पापों को, आपके पापों को, मेरे पापों को वो फिर से याद नहीं करेगा, स्मरण नहीं करेगा। हालेलुया। ना तो वो स्मरण करेगा, ना वो हमें याद दिलाएगा। हेलो, प्रेज़ द लॉर्ड। अगर परमेश्वर ने आपके पापों को भूल गया है, वो आपने जीवन में जितने पाप किए हैं, टेढ़े मेढ़े जो भी किया है, वो सारे पापों को वो कहता है, वचन कहता है कि मैं भूल गया हूं, तो इसका मतलब वो आपको याद नहीं दिलाएगा। लेकिन क्या होता है, हम जब जीवन जीते हैं तो हमारे, हमें हमारे पाप याद आते हैं और शैतान हमको डराता है कि परमेश्वर को तुम्हारे पाप याद है। गलत। आपको अगर आपके पाप याद आ रहे हैं तो या तो आपका विवेक आपको याद दिला रहा है या शैतान आपको याद दिला रहा है। परमेश्वर याद नहीं दिला रहा है, क्योंकि परमेश्वर तो खुद ही भूल गया है। आमीन। परमेश्वर आपके पापों को भूल चुका है, वचन कहता है, तो वो आपको याद नहीं दिला रहा है। अब आपको अगर याद आ रहा है तो आपको कौन याद दिला रहा है? या तो आपका विवेक या तो शैतान। हालेलुया। अब अगर आपका विश्वास, अगर आप उपस्थिति में हैं, अगर आप उसके स्वरूप, उसकी समानता में हैं, तो उसकी शक्ति को आप महसूस करेंगे।
Hallelujah, आमीन, प्रेज़ द लॉर्ड। और आप नकारेंगे कि नहीं, परमेश्वर मेरे पापों को नहीं जानता है। तू कौन होता है मेरे पाप? मेरे पाप मैंने किए थे, खत्म। मैं मैं अपने पापों से शुद्ध हो चुका हूं। मैंने जितने भी पाप किए थे उसकी सजा यीशु मसीह ने क्रूस पर भुगत ली है और यीशु मसीह मरकर जिंदा हो गया है। उसने मेरे पापों के लिए मौत की सजा भोगी और वो मर के जिंदा हो गया है। अब मुझे सजा भुगतने की जरूरत नहीं है, इसलिए मैंने कोई भी पाप नहीं किया था। आप सारे पापों से शुद्ध हो चुके हैं। यह है आपका विश्राम, यह है आपका पहला विश्राम जो परमेश्वर आपको देता है। ऐ सब थके हुए बोझ से लगे, आपको यही बोझ है। आप प्रभु में आ गए, आपके अंदर बोझ नहीं यार। वो तो, वो चार साल पहले मैंने ऐसा किया था, मैंने ऐसा किया था, मैंने ये किया था, मैंने व्यभिचार किया था। मेरे भाई, उन सारे पापों की सजा परमेश्वर ने अपने पुत्र को दे दी है। इसलिए पहला विश्राम आपको है। हालेलुया। पहला विश्राम कौन देता है? परमेश्वर। लेकिन आपको लेना है इस हकीकत को जानते हुए कि आप पूरी तरीके से पवित्र हैं। Praise the Lord. अपने ऊपर ये बोझ हटा दीजिए, अपने अंदर से ये बोझ निकाल दीजिए कि आपके पाप परमेश्वर को याद नहीं। न्याय कौन करने वाला है आपका? उसको याद नहीं है, उसको आपके पाप याद नहीं है। Praise the Lord. तो पहला विश्राम क्या है? कि परमेश्वर ने आपके पापों से आपको मुक्त कर दिया है, आपके कोई पाप नहीं। अब दूसरा विश्राम क्या है? दूसरा पढ़िए उनतीस।
मेरा जुआ अपने ऊपर उठा लो और मुझसे सीखो, क्योंकि मैं नम्र और मन में दीन हूँ, और,
हाँ हाँ, आमीन। हाँ बोलो
और तुम अपने मन में विश्राम पाओगे।
आमीन। और तुम अपने मन में विश्राम पाओगे। ये दूसरा विश्राम है जिसको हमको लेना है। पहला विश्राम परमेश्वर ने हमको दिया, दूसरा विश्राम हमको लेना है। कैसे लेना है? जब हम उसका जुआ उठा लेंगे। मैंने लास्ट टाइम भी बताया था उसका जुआ क्या है। आप खेत पर किसानी करते हैं, आपने किसान को देखा हल जोतते हुए, दो बैल होते हैं, दो बैलों के ऊपर जुआ रखा होता है। Praise the Lord. जुआ रखा होता है, हालेलुया। और उस जुए को दोनों बैल खींचते हैं और बोतते हैं। हालेलुया। तो यहां पर परमेश्वर क्या कहता है? यीशु मसीह, मेरा जुआ उठाओ, मेरा जुआ अपने ऊपर ले लो। यानी कि एक जुए का हिस्सा यीशु मसीह ने उठाया है और एक जुए का हिस्सा किसे उठाना है? हेलो, एक जुए का हिस्सा किसने उठाया है? यीशु मसीह ने। और दूसरे जुए का हिस्सा किसको उठाना है?
अब यहां हमको दो बात करनी है, ध्यान से समझिए, दो बात करनी है। हालेलुया। एक तो हम क्या कमजोर हैं, हम यीशु मसीह जैसे सिद्ध नहीं हैं, हम यीशु मसीह जैसे सिद्ध नहीं। आप मत समझिए कि वो तो सिद्ध है भाई, वो तो अच्छा बैल है, वो तो उसको चलता है, उसको जोतना आता है, मैं तो पहली बार खेत में आया हूं, मुझे कैसे पता। तो आपको दो चीजें सीखनी है यहां पर। हालेलुया। कैसे आप आशीष पाएंगे, कैसे आप विश्राम पाएंगे, ध्यान से समझिए। हालेलुया। आपने यीशु मसीह का जुआ उठाया, आपको दो चीजें करनी है। नंबर वन, उसकी गति में चलना है। जिस गति से वो चल रहा है उस गति में चलना है। हालेलुया। नंबर दूसरा, जिस दिशा में वो चल रहा है उस दिशा में चलना है। जब आप उसी दिशा में चलेंगे विश्राम पाएंगे। विश्राम क्यों नहीं पा रहे हैं आप? क्योंकि यीशु की दशा कुछ है, दिशा कुछ और है, आप किसी और दिशा में जा रहे हैं। हेलो, प्रेज द लॉर्ड। वो कहता है मेरा जुआ उठा, क्योंकि मेरा जुआ हल्का है। लोग सकते हैं, लोग समझते हैं कि मसीह जीवन जीना बहुत मुश्किल है, उसकी आज्ञाएं मानना बहुत मुश्किल है, हम कैसे पवित्र रहेंगे, हम कैसे जीवन में धार्मिकता के अनुसार चलेंगे। नहीं, वो कह रहा है मेरा जुआ उठा जो कि हल्का है। क्यों हल्का है? क्योंकि जुए के एक सिरे में यीशु है और दूसरे सिरे में आप हैं। आप अगर ये समझते हैं कि आपके जीवन का जुआ सिर्फ आप उठा रहे हैं तो तो आपको भारी लगेगा, तो तो आपको भारी लगेगा कि आप सोच रहे हैं कि मेरे जीवन की जिम्मेदारी, मेरे जीवन का जितना बोझ है मैं ही उठा रहा हूं। अरे नहीं भैया, आपके जीवन के बोझ का एक हिस्सा यीशु उठाए हुए है, आप अकेले नहीं हैं। वो कह रहा है मेरा जुआ उठाओ। अब आपका काम क्या है? उस जुए में लग जाना। आमीन। और कोई काम नहीं है आपका। आपका काम है उस जुए में लग जाना, और जैसी गति में यीशु चल रहा है, जिस दिशा में यीशु चल रहा है, वैसे ही आपको चलना है। हालेलुया। विजय आपकी है, सफलता आपकी है, मंजिल आपकी है। मैं आपको विश्वास दिलाता हूं, ये दोनों विश्राम अगर आपने पा लिए, यीशु आपके साथ है। पहला विश्राम उसने आपको दिया, पहला विश्राम उसने आपको दिया। हालेलुया। कैसे दिया? जब आपने विश्वास महसूस किया, अंगीकार किया, महसूस किया कि परमेश्वर मेरे पापों को भूल चुका है, ना, ना ही भूल ही चुका नहीं है और ना ही वो मुझे याद दिलाता है। अभी आज से अगर आपको कोई भी आपका पाप याद आए, आप समझ लीजिए कि परमेश्वर याद नहीं दिला रहा। आप मायूस हो जाते हैं, आप दुखी हो जाते हैं, अरे यार वो मैंने पाप किया था, अभी याद क्यों आ रहे हैं मुझे पाप, वो मेरे गुनाह याद कैसे आ रहे हैं मुझे।
और आपके अंदर डर आता है, आपके अंदर अपवित्रता आती है। आप समझते हैं मैं अभी तक दूषित हूं, मैं अभी तक अपवित्र हूं, लेकिन वचन क्या कहता है कि वो परमेश्वर याद नहीं दिलाता, क्योंकि परमेश्वर को तो याद ही नहीं है कि आपने कोई पाप किए थे, याद ही नहीं है। आप याद मत करिए, जब भी ऐसा कोई विचार आए उसको निकालिए, उसको निकालिए जो परमेश्वर के विरुद्ध काम करता है। दूसरा कुरिन्थियन दस का पांच, जो भी विचार परमेश्वर के विरुद्ध हमारे अंदर आता है हमें उसको निकालकर यीशु मसीह का गुलाम बना देना है।
हालेलुया।
दूसरा कुरिन्थियन दस का पांच।
इसलिए हम कल्पनाओं का और हर ऊंचे बात का जो परमेश्वर के पहचान के विरोध में उठती है खंडन करते हैं और हर एक भावना को कैद करके मसीह का आज्ञाकारी बना देते हैं।
हाँ। हाँ, Praise the Lord. तो ये हमारा पहला विश्राम है। और दूसरा विश्राम है जब हम उसके संग उसके जुए में साथ देते हैं और उसकी गति और उसकी दिशा के संग जब चलते हैं तो हम दूसरा विश्राम पाते हैं। कितने लोग चाहते हैं दूसरा विश्राम उनके जीवन में आए? मैं आपको सच कह रहा हूं मेरे भाई मेरी बहन, उसके जुए के अनुसार चलना शुरू करिए। हालेलुया। एजरा नबी के भजन संहिता में पढ़िए, भजन संहिता 119 का पहला, एजरा नबी का लिखा हुआ है, वो क्या कहता है, वो खरी चाल के लिए क्या कहता है? पहला पढ़िए, भजन संहिता 119 का पहला।
क्या ही धन्य है वे जो चाल के खरे हैं और यहोवा की व्यवस्था पर चलते हैं।
हाँ, हालेलुया। एजरा नबी क्या कहता है? क्या ही धन्य है वो जो चाल के खरे हैं।
जो चाल खरे हैं।
जब आप जुए में परमेश्वर का यीशु का जुआ जब आपने अपने ऊपर उठाया हुआ है, तब आपकी चाल खरी होनी चाहिए। कैसे चाल खरी होगी? उसी की गति में चलेंगे और उसी की दिशा में चलेंगे तो आपकी चाल खरी होगी। हेलो, आपकी चाल कैसे खरी होगी? उसकी गति। आपको कुछ नहीं करना है, मैं सच कह रहा हूं। ये है गाइडेंस, ये है प्रभु की पुस्तक, उसके मुख से निकली हुई पुस्तक। इसके अनुसार चलना जीना सीख लीजिए, आपको आपकी सफलता को कोई रोक नहीं सकता, कोई रोक नहीं सकता आपकी सफलता को। हालेलुया। जो चाल के खड़े हैं वो आशीष पाएंगे, जो उस जुए के अनुसार चल रहे हैं वो आशीष पाएंगे। हालेलुया। देखिए, आदम को परमेश्वर ने चुना था, इसलिए उसने आदम से पूछा, और जब आदम ने कहा कि मैं छुपा हुआ हूं, मैं तुझको देखकर डर गया, तो क्या कहा परमेश्वर ने कि कहीं तूने वो फल तो नहीं खाया? आदम ने कहा तूने जो स्त्री मुझे दी है, दोष लगाया, क्षमा नहीं मांगी उसने, दोष लगाया। और आपको बता दूं कि परमेश्वर ने शैतान को श्राप दिया, हव्वा को श्राप दिया, लेकिन आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि शैतान से तीन गुना ज्यादा परमेश्वर ने आदम को श्राप दिया। आपको पता है आपकी जिम्मेदारी कितनी है? अगर आप एक वाचा में बंधे हैं, आपको बहुत अलर्ट रहना कि आपकी संगति कौन है, आप किसके संग घूम रहे हैं। चाहे घूमने वाला बंदा आपको पचास हजार महीना दे रहा है, आपकी संगति किसके साथ है? शायद परमेश्वर ने नहीं कहा अरे क्या है, जब तूने उसने दोष लगाया उसने नहीं सोचा कि नहीं नहीं इसकी गलती, अरे इसकी गलती क्योंकि मैंने तेरे संग वाचा बांधी है, आप उसकी वाचा का हिस्सा हैं। तीन गुना ज्यादा शराब दिया आदम को परमेश्वर ने। हालेलुया। क्योंकि आदम उसकी समानता अपने स्वरूप में था, आदम के पास अधिकार था। वो शैतान को बोलता है शैतान निकल अदन के वाटिका से, उसको निकलना पड़ता। शैतान जानता था कि अगर मैं आदम के षड्यंत्र में अगर अगर आदम ने मुझसे पूछ लिया और अपने अधिकार का उपयोग किया तो मैं धरती पर जिंदगी भर नहीं आ सकता, मैं तीसरे आकाश में ऊपर ही रहूंगा, मैं नीचे आ नहीं सकता। इसलिए उसने चाल चली। हेलो, इसलिए उसने चाल चली। आप जानते हैं शैतान आपके वरदान को, शैतान आपके अधिकारों को फिर से छीनना चाहता है, फिर से छीनना चाहता है। पहला पतरस पांच का आठ पढ़िए, पहला पतरस पांच का आठ। देखिए शैतान एक गुर्राए हुए शेर की तरह है। पढ़िए पांच का आठ, जल्दी पढ़िए।
सचेत हो और जागते रहो, क्योंकि तुम्हारा विरोधी शैतान गरजने वाले सिंह के समान इस खोज में रहता है कि किसको फाड़ खाए।
हाँ, किसको फाड़ खाए आपको नहीं पता है। अंधकार की जो शक्तियां हैं वो आपको किस तरीके से देखती हैं। आप तो चले जा रहे हैं, अंधकार की शक्तियां आपको फाड़ खाने के लिए योजनाएं बनाती हैं। आपको पता है परमेश्वर ने आदम से कहा था कि तेरा इतना बड़ा वंश होगा कि वो वंश 400 साल तक किसी दूसरे देश में दासत्व का जीवन निभाएगा, और उसके बाद मैं प्रकट होऊंगा और उसको वहां से छुड़ाऊंगा और उस देश को मैं आ, सजा दूंगा। हालेलुया। याद है आपको? Praise the Lord. परमेश्वर की पहली कड़ी, उसकी पहली योजना का कड़ी का कौन था सूत्रधार? यूसुफ। यूसुफ था याकूब का बेटा। यूसुफ से परमेश्वर की योजना शुरू होती है और यूसुफ को परमेश्वर ने दर्शन में, स्वप्न में दर्शन दिया कि तो आने वाले वक्त में सूरज और चांद और सितारे तेरे कदमों में होंगे।
यूसुफ ने उस दर्शन को जीवित कर लिया अपने मन में। यस, हम कभी-कभी परमेश्वर के वचनों को, हम कभी-कभी परमेश्वर के प्रॉमिसेस पर भरोसा नहीं करते हैं। हम सुनते तो हैं लेकिन उसको अपने अंदर नहीं बसाते हैं। नहीं मेरे भाई, गलत है। इस Bible का हर प्रॉमिस आपका है, हर प्रॉमिस आपका है। जब भी आप कोई प्रॉमिस सुने या जब भी पढ़ते समय किसी प्रॉमिस पर आपकी निगाह हो और जब भी उस उस प्रॉमिस को पढ़ें, आमीन कहकर उसे अपना बना लीजिए। उस प्रॉमिस को आमीन कहकर, धन्यवाद कहकर अपना, यस ये मेरे लिए है, मेरे लिए, मैं तुझे कभी नहीं छोड़ूंगा, मैं तुझे कभी नहीं त्यागूंगा, ये मेरे लिए है। हालेलुया। उसको अपना बना लीजिए। यूसुफ ने बना लिया था, उसके भाइयों ने उसे बेचा और पोती घर में, पोतीपर के घर में वो दासत्व का जीवन बिता रहा था। परमेश्वर की योजनाएं काम कर रही थी, लेकिन शैतान ने पोतीपर की पत्नी के अंदर व्यभिचार की आत्मा डाल दी। हालेलुया। और पोतीपर की पत्नी के द्वारा वो यूसुफ की धार्मिकता को छीनना चाहता था, उसके अधिकार को छीनना चाहता था। हालेलुया। इसलिए उस पत्नी ने यूसुफ को, जो उसका आपका नौकर था, उसकी जो पत्नी है वो बार बार कहती थी कि मेरे पास आओ। पर उनतालीस का दस, उनतालीस का दस बार बार उसे उकसाती थी कि वो उसके संग संभोग करे, कामुकता की, कामुकता करे। Hallelujah, praise the Lord. ध्यान दीजिए इस समझ को, आपके जीवन में जो हो रहा है ना, वो कहीं ना कहीं शैतान है, नहीं तो प्रभु है। ध्यान दीजिए, यूसुफ को बार बार उसकी नौकरी, उसकी जो पत्नी थी उकसा रही थी बार बार। पढ़िए उनतालीस का दस,
और ऐसा हुआ कि वह प्रतिदिन यूसुफ से बातें करती रही, पर उसने उसकी न मानी कि उसके पास लेटे या उसके संग रहे।
प्रतिदिन बार बार। हमारे कई गेस्ट हैं, हमारे कई अगुवे हैं। कई बार हम लोग कहते हैं कि परमेश्वर क्या करें ब्रदर, बार बार वो आदमी ऐसा बोल रहा है, बार बार आदमी, एक औरत हमको बोल रही थी बार बार, अभी मैं क्या करूं? आप बिलाम हैं क्या? आप बिलाम हैं? क्योंकि परमेश्वर ने बिलाम को कह दिया था कि तुझे इज़राइल के खिलाफ भविष्यवाणी नहीं करनी थी, तू जा। लेकिन फिर भी बार बार बिलाल पूछ रहा था, बिल, बिलाम पूछ रहा था, परमेश्वर क्या मैं करूं, मैं जाऊं कि नहीं जाऊं? क्यों? क्योंकि उसके अंदर पैसे का स्वार्थ था।
आज की जो सेवक हैं उनके अंदर स्वार्थ है पैसे का। बार बार यूसुफ की, अ, पोतीपर की पत्नी दिन रात बार बार, आप सोचिए, शैतान आपके सामने बार बार लेकर आएगा आजमाइशों की चीजें, बार बार अच्छे पकवान लेकर आएगा, सुंदर लड़कियां लेकर आएगा, बार बार पैसे का लाएगा, आपको लालच लेकर आएगा बार बार। हालेलुया। और आप ये कहें कि क्या करूं यार, दसवीं बार वो आया, वो बुरा मन जाता है यार, मैं ले लिया। यस, क्यों बार बार? वो बार बार आ रही है, प्रतिदिन आ रही है। शैतान प्रतिदिन आपके पीछे पड़ा हुआ है। शैतान प्रतिदिन आपकी धार्मिकता को खींचने के लिए, आपकी धार्मिकता को खत्म करने के लिए प्रतिदिन आपके पीछे पड़ा हुआ है। कभी आपके पति के द्वारा, कभी आपकी पत्नी के द्वारा, कभी आपके दोस्तों के द्वारा, कभी आपके ऑफिस के द्वारा, कभी आपकी नौकरी के द्वारा, प्रतिदिन वो आपके पीछे पड़ा हुआ है। इसलिए पोतीपर की पत्नी प्रतिदिन यूसुफ के पीछे थी, प्रतिदिन मेरे संग लेट, मेरे संग गलत काम कर, मेरे संग आ। यूसुफ जवान था, खूबसूरत था, अकेला था, कोई देख नहीं रहा था, उसका परिवार नहीं देखता था कोई। याकूब का परिवार कनान में था, कोई देख नहीं रहा था। आप कभी-कभी पाप कर लेते, कोई देख तो रहा नहीं है यार, कोई देख तो रहा नहीं है, हमारा तो कोई अपना है ही नहीं, मैं तो किसी को जानती नहीं हूं, किसी को जानता नहीं हूं, मैं तो बीच किनारे हूं, सामने पानी है, पीछे जंगल है। हालेलुया। कोई नहीं देख रहा है, कौन गवाही देगा, हम तो शुद्ध हैं। हेलो, आमीन। शैतान मन में डालता है। पोतीपर की पत्नी दिन रात उसके पीछे थी। यह शैतान का स्वरूप है। लेकिन उसने कहा नहीं, यूसुफ ने कहा नहीं, मैं परमेश्वर का बंदा हूं, नहीं, मुझे अपने शरीर से ज्यादा परमेश्वर से प्यार है। हालेलुया। नहीं। और आपको बताऊं कि उसने उस औरत के संग गलत करने से भला जेल जाना समझा। मुझे जेल जाना मंजूर है। और वो जेल गया, बारह साल तक जेल में रहा। Praise the Lord. शैतान क्यों कर रहा था? क्योंकि शैतान नहीं चाहता था कि परमेश्वर की योजनाएं शुरू हों। शैतान नहीं चाहता था कि यूसुफ के द्वारा, अगर वो पाप करता तो परमेश्वर यूसुफ के द्वारा काम नहीं कर पाता। अगर यूसुफ पाप करता, अगर आप पाप करते हैं तो परमेश्वर आपके द्वारा अपनी योजनाओं को नहीं बना सकता है।
अगर यूसुफ पाप करता तो परमेश्वर की वो योजना जो मिस्र में 400 साल तक की थी वो खत्म हो जाती। वो किसके द्वारा होती? इसलिए वो सचेत रहा। उसने शरीर का सुख नहीं देखा, उसने परमेश्वर की आज्ञा को देखा। इसलिए उसने उसने अपने भाइयों से बोला उत्पत्ति 45 के 5 में कि डरो मत, तुम लोग रो मत कि तुमने मुझे भेजा है, तुमने मुझे बेचा है। परमेश्वर की योजना थी जो मैं तुम्हारे से पहले यहां पर आया हूं। Hallelujah, praise the Lord. शैतान चाहता है आपके अधिकारों को छीनना। शैतान चाहता है जो यीशु मसीह का लहू आपके अंदर है उस लहू को अशुद्ध करना, उसको अपवित्र करना। इसलिए अब आप मजबूत हैं। दूसरा उसके लिए ऑप्शन क्या है? आपके आसपास के लोग, आपकी नौकरी, आपके दोस्त, आपके बच्चे, आपका पति, आपकी पत्नी जो प्रभु में नहीं है, जो प्रभु में कमजोर हैं, आप उनके द्वारा वो आपको अपवित्र करता है, आप पर हमला करने की कोशिश करता है ताकि आप अपवित्र हो जाएं। हालेलुया। हमें सचेत रहना है, भावनाओं में नहीं बहना है। Bible का जीवन भावनाओं में बहने का नहीं है। अगर हमें किसी से संबंध बनाने हैं तो पवित्रता का संबंध बनाना है। परमेश्वर ने हमें अधिकार दिया है कि तुम विश्वासी लड़की से शादी करो, करो शादी, उसके बाद सुख भोगो। हालेलुया। अगर नहीं करते तो आप गलती करते, आप पाप, आप किसी पर दोष नहीं दे सकते। आप नहीं बहाना बना सकते, अरे मैं क्या करूं, नहीं, परमेश्वर नहीं सुनने वाला है। परमेश्वर ने आपके पापों को माफ किया, लेकिन नई सृष्टि में आने के बाद अगर आप पाप करते हैं उसका न्याय करेगा वो, उसका न्याय करेगा। दूसरा कुरिन्थियन पांच का दस, दूसरा कुरिन्थियन पांच का दस पढ़िए बेटा जल्दी से।
क्योंकि अवश्य है कि हम सबका हाल मसीह के न्याय आसन के सामने खुल जाए, कि हर एक व्यक्ति अपने अपने भले बुरे कामों का बदला जो उसने देह के द्वारा किए हो पाए।
पाए। जिसने यीशु को मान, को नहीं माना वो अपने जीवन से पाएगा, और जिसने यीशु मसीह को माना है वो नए जन्म के बाद पाएगा। अगर नए जन्म के बाद, नई सृष्टि में आने के बाद अगर कोई आप गलत काम करते हैं, आपका न्याय होगा।
क्षमा मांगिए, पश्चाताप करिए, पवित्रता का संबंध बनाइए परमेश्वर के संग और अपने भाई बहनों के साथ, अपने रिश्तों के साथ। Hallelujah, praise the Lord. तो शैतान का मकसद क्या है? आपके अधिकारों को छीनना, आपकी शक्ति को छीनना। Hallelujah, praise the Lord. मेरे भाई, मेरी बहन, हमें उस शक्ति के अनुसार चलना है जो परमेश्वर ने हमको दी है। हालेलुया। कोई भी काम हमें ऐसा नहीं करना जो परमेश्वर की दृष्टि में गलत है। पहला पतरस पांच का आठ क्या बोला था, दोबारा पढ़िए जरा। देखिए हम क्यों आजमाइश में आ जाते हैं, सुनिए।
सचेत हो और जागते रहो, क्योंकि तुम्हारा विरोधी शैतान गरजने वाले सिंह के समान इस खोज में रहता है कि किसको फाड़ खाए।
हाँ, इसका नामा पढ़िए बिगनिंग का, इसी का।
विश्वास में दृढ़ होकर और यह जानकर उसका सामना करो।
दृढ़ विश्वास में दृढ़ होकर। शैतान जो है वो भूखे शेर की तरह आपको देख रहा है, रात दिन देख रहा है, रात दिन देख रहा है। हालेलुया। दो बातें हैं जिसकी वजह से आप बच सकते हैं, दो चीजें हैं जो आप करेंगे आप बच सकते हैं। नंबर वन, धन्यवाद की आत्मा। सुबह से सुबह उठते ही धन्यवाद दीजिए, हर काम के लिए परमेश्वर का धन्यवाद दीजिए। प्रभु से पूछिए, धन्यवाद दीजिए, प्रभु का धन्यवाद दीजिए, हर काम के लिए धन्यवाद, धन्यवाद, धन्यवाद दीजिए। परमेश्वर ने जो जीवन दिया उसके लिए धन्यवाद दीजिए। आपको लहू से शुद्ध किया उसके लिए धन्यवाद दीजिए। यीशु मसीह जो आपके लिए मरा उसके लिए धन्यवाद दीजिए। आपके छोटी से छोटी चीजें जो आपको परमेश्वर आपके जीवन में करता है उसके लिए धन्यवाद दीजिए। धन्यवाद की आत्मा हमारे अंदर होनी चाहिए। हालेलुया। शिकायत नहीं, संदेह नहीं, धन्यवाद। हालेलुया। तो पहली चीज है धन्यवाद, और दूसरी बात है क्षमा करना। पतरस ने यीशु मसीह से कहा था कि मैं अपने भाई को एक दिन में कितनी बार क्षमा करूं, और यीशु मसीह ने कहा था कि सात के सतहत्तर बार, यानी कि चार सौ नब्बे बार। आप अपने भाई को, अपनी बहन को, अपने पति को, अपनी पत्नी को आपको एक दिन में चार सौ नब्बे बार क्षमा करना है, ताकि आपके मन में कोई कटु नफरत ना आए, घृणा नहीं आए। अगर आपके मन में किसी के लिए घृणा है तो परमेश्वर आपके अंदर नहीं है, किसी के अंदर भी। हो सकता है आपके पिता ने आपके संग बहुत गलत काम किया, माफ करिए उनको। हो सकता है आपके पड़ोसी ने, आपके दोस्त ने, आपके बॉयफ्रेंड ने आपको दुख दिया हो, माफ करिए उसे पूरी तरीके से। जब आप माफ करेंगे तो परमेश्वर की आत्मा आपके अंदर काम करेगी।
परमेश्वर का प्रेम, उसका सामर्थ्य आपके अंदर रहेगा। Hallelujah, praise the Lord. तो ये जो दो चीजें हैं, इससे हम बच सकते हैं शैतान के वारों से, शैतान की योजनाओं को खंडित कर सकती हैं दोनों चीजें। ये दोनों चीजें अगर आप रोज करते रहेंगे, आप परमेश्वर के औजारों से, परमेश्वर जो तीर फेंकने वाला जो योजनाएं बना रहा है, जो शैतान बना रहा है योजनाएं, उससे आप बच सकते हैं। Hallelujah, praise the Lord. प्रभु आपसे बहुत प्यार करता है। परमेश्वर ने जैसे आदम को अधिकार दिए थे, यीशु मसीह के द्वारा वो सारे अधिकार हमें मिल चुके हैं और हमें उन अधिकारों का उपयोग भी करना है और उनको संभालना भी है, संभालना है। एसाफ की तरह हमें अपने अधिकार को बेच नहीं देना है। थोड़े से सुख के लिए हमें अपने अधिकार को बेच नहीं देना है। अपने अधिकार का हमें संभालना है, क्योंकि वही अधिकार आपके पास आपकी शक्ति के रूप में है। शैतान क्या देख रहा है? यस, शैतान क्या देख रहा है अपनी आंखों से कि आपके पास वो अधिकार है कि नहीं है। जिस दिन वो देखेगा कि आपके पास अधिकार नहीं है, वो अटैक करेगा आपके ऊपर। जब तक आपके पास अधिकार है, शैतान आपको हिलने, आपको आ नहीं सकता, आपको छू नहीं सकता। इसलिए वो लिखा है, सचेत रहो, अपने अधिकारों के प्रति सचेत रहो। Hallelujah, praise the Lord. आज का वचन मैं समझता हूं आपको अच्छा लगा है। हालेलुया। कितने इस वचन से खुश हैं? कितने को आशीष मिला? मैं विश्वास करता हूं आपका जीवन बदला है। हालेलुया। विश्वास करिए, परमेश्वर आपसे बहुत प्यार करता है, बहुत प्यार करता है। हालेलुया। जो Youtube पे देख रहे हैं, मैं आप सबको कह रहा हूं कि प्लीज इसे शेयर करिए, जितने ज्यादा से ज्यादा लोगों तक आप इसे पहुंचा सकते हैं पहुंचाइए और सब्सक्राइब करिए। प्रभु आपको बहुत आशीष देगा। गॉड ब्लेस यू. बोलिए यीशु मसीह की, यीशु मसीह की, यीशु मसीह की। प्रभु आपसे बहुत प्यार करता है। God bless you.